नमस्कार, Next9news देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं मानसी जायसवाल। rahul gandhi की संसद सदस्यता जब से गई है तब से कांग्रेस पार्टी इन दिनों आ, मुश्किलों में पड़ती हुई नजर आ रही है। लेकिन कहीं ना कहीं पहले कांग्रेस पार्टी विक्टिम कार्ड खेलती हुई नजर आई थी, लेकिन अब इमोशनल कार्ड खेलने की कोशिश कांग्रेस पार्टी की तरफ से की जा रही है। इसका फायदा जनता की तरफ से कितना कुछ उनको मिलता है ये आने वाले समय में देखना होगा, यानी कि जब चुनाव के नतीजे आएंगे तब सब कुछ सामने आ जाएगा कि आखिरकार कांग्रेस पार्टी जो इमोशनल कार्ड खेलने की कोशिश कर रही है उससे जनता कितनी प्रभावित हुई है। बहरहाल rahul gandhi की संसद सदस्यता पर वापस आते हैं। आखिरकार उनकी संसद सदस्यता कब वापस मिलेगी, इस मुद्दे पर चर्चाएं इस वक्त जोरों पर हैं। सूरत की सेशन कोर्ट में इस वक्त सुनवाई चल रही है और सुनवाई के दौरान लगातार तमाम दलीलें rahul gandhi के वकीलों की तरफ से रखी गई। ऐसे में सूरत कोर्ट ने फैसला कल भी नहीं सुनाया, यानी कि तेरह तारीख को सुनवाई हुई लेकिन इस, इस पर फैसला नहीं आया। अगली तारीख दे दी गई बीस अप्रैल को, यानी कि बीस अप्रैल को अब अंतिम फैसला कहा जा रहा है कि सुनाया जा सकेगा सूरत कोर्ट की तरफ से। दरअसल सूरत की निचली अदालत ने rahul gandhi के खिलाफ दो साल की जेल की सजा उनको सुनाई थी। इसी सजा को चुनौती देने के लिए सूरत की सेशन कोर्ट rahul gandhi पहुंचे थे और वहां पर उन्होंने अपील करते हुए वो नजर आए थे। लेकिन इस पूरे मामले पर कांग्रेस लगातार अलर्ट मोड पर नजर आ रही है, एक्टिव मोड पर नजर आ रही है। दरअसल कांग्रेस पार्टी की तरफ से लगातार ये बयानबाजी की जा रही है कि वो किसी भी मामले पर हार मानते हुए इस वक्त rahul gandhi नजर नहीं आएंगे और विरोध प्रदर्शन भी तमाम जो है वो इस मुद्दे पर किया जा रहा है। ऐसे में वरिष्ठ वकील कपिल सिब्बल का बयान सामने आया है। कपिल सिब्बल ने rahul gandhi का समर्थन करते हुए ये बात कही है कि rahul gandhi को संसद से बाहर करना गैर कानूनी है और इस समय अदालतों का गलत इस्तेमाल किया जा रहा है भारतीय जनता पार्टी की तरफ से। तो लगातार ये बयानबाजी करते हुए नजर आ रहे हैं इस वक्त कपिल सिब्बल और rahul gandhi का समर्थन करते हुए भी नजर आ रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी पर वो लगातार निशाना साध रहे हैं। उन्होंने निशाना साधते हुए साफ तौर पर कहा है कि अदालतों का इस वक्त गलत इस्तेमाल किया जा रहा है। भारतीय जनता पार्टी एक तरीके से तानाशाही की राजनीति कर रही है और rahul gandhi को इस पूरे मसले पर फंसाने की कोशिश हो रही है। आपको बता दें, कपिल सिब्बल शुरुआत से ही rahul gandhi का समर्थन करते हुए नजर आते रहे हैं, लेकिन हालांकि वो कांग्रेस पार्टी छोड़ चुके हैं, लेकिन वो लगातार कपिल सिब्बल जो है वो rahul gandhi के समर्थन में बोलते हुए नजर आए हैं। इसके अलावा कांग्रेस के तमाम ऐसे बड़े नेता हैं जो rahul gandhi के पक्ष में बोलते हुए नजर आ रहे हैं। इसके अलावा तमाम विपक्षी पार्टियों के भी नेता हैं जो rahul gandhi का समर्थन कर रहे हैं।
सभी का ये कहना है कि rahul gandhi को फंसाने की कोशिश इस वक्त की जा रही है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी का इस वक्त स्टैंड जो है वो एकदम क्लियर है। उनका साफ तौर पर कहना है कि rahul gandhi के बयान से कहीं ना कहीं पूरे ओबीसी समाज का अपमान हुआ है, जिसकी वजह से उनको माफी मांगनी पड़ेगी। और इसके अलावा प्रधानमंत्री narendra modi की छवि खराब करने की कोशिश भी rahul gandhi की तरफ से की गई है। तो भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस पार्टी पर यह आरोप लगाती हुई नजर आ रही है। इस पूरे माम-, मामले पर आरोप प्रत्यारोप का दौर जो है वो चलता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन कंक्लूजन यही निकल रहा है कि 2024 का लोकसभा चुनाव काफी नजदीक है। ऐसे में rahul gandhi क्या आने वाले आगामी चुनाव लड़ पाएंगे, इसको लेकर के तमाम जो बयानबाजी है वो चल रही है। तो rahul gandhi के पक्ष में इस वक्त तमाम विपक्षी पार्टियां नजर आ रही हैं। भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस पार्टी के बीच में आरोप प्रत्यारोप का दौर लगातार जारी है। आपकी इस मामले पर क्या कुछ प्रतिक्रिया है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। क्या आपको लगता है कि सूरत की सेशन कोर्ट से rahul gandhi के पक्ष में फैसला आने वाला है, जो 20 अप्रैल को आखिरी अंतिम सुनवाई होनी है? इसको लेकर के तमाम जो अटकलें हैं वो इस वक्त लगाई जा रही हैं। आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दें। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए Next9news।